दोस्तों, आपका हमारे Anurag lab 3M YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में excel में dsum function का यूज़ करना सीखेंगे और ये जानेंगे कि ये advanced filtering से बेटर क्यों है। तो हम यहाँ पे इक्वल टू एम्प्लॉय नेम पे क्लिक कर देंगे तो जो ऊपर एम्प्लॉय नेम है वो यहाँ पे पड़ जाएगा इस टाइप से, और इसको गाइस कॉर्नर से पकड़कर एक्सपेंड कर देंगे राइट साइड, तो जो ऊपर फील्ड्स हैं वो यहाँ पे अपने आप पड़ जाएंगे। और इन सभी फील्ड्स में हम डेटा वैलिडेशन डाल देंगे जिससे कि हम डायरेक्ट क्राइटेरिया चेंज करा पाएँ। और लास्ट में मैं टोटल डालूंगा। टोटल में गाइस हम लोग डीसम का फंक्शन डालेंगे, इक्वल टू डीसम करेंगे। तो हम लोग चलते हैं, पहले जो हमने ये क्राइटेरिया बनाए हैं इन पे वैलिडेशन डाल के आते हैं। तो डेटा पे जाके वैलिडेशन पे जाके लिस्ट ले लेंगे। और गाइज यहाँ पे हम जैसे कि एम्प्लॉय नेम वाली रेंज को यहाँ पे प्रोवाइड करा रहे हैं, सेम इसी टाइप से मैनेजर के लिए भी करना है और विलेज के लिए भी करना है और कलर के लिए भी करना है। तो सेम इस बार मैं यहाँ पे मैनेजर वाली रेंज लूँगा इस टाइप से, और विलेज में जाके विलेज लूँगा। तो सेम डेटा टाइप पे फिर से गए, लिस्ट लिया, यहाँ पे विलेज के नाम सेलेक्ट करवा दिए। सेम इसी टाइप से हम लोग एम्प्लॉय कलर भी भरा देंगे इस टाइप से। इस बार इसमें एम्प्लॉय कलर चूज कर लेंगे। और गाइज ये करने के बाद में अब हम टोटल पे चलते हैं और dsum function डाल के दिखाते हैं। इक्वल टू डीसम करेंगे गाइज। गाइज ये डेटाबेस मांगता है तो इसको हम पूरा डेटाबेस प्रोवाइड करा देंगे ऊपर से, और कॉमा देंगे। कॉमा के बाद में ये फील्ड पूछ रहा है, इन्वर्टेड कॉमा में एम्प्लॉय सेल डाल देंगे, जो कि हम चाहते हैं कि एम्प्लॉय सेल को ये जोड़ के बताए। कॉमा देंगे और ये क्राइटेरिया की रेंज डाल देंगे जो अभी हमने क्राइटेरिया बनाया था। इतना करने के बाद में ब्रैकेट बंद कर देंगे। और गाइज अब जब आप यहाँ पे कोई भी क्राइटेरिया चूज करेंगे डेटा वैलिडेशन की सहायता से, ये देखिए कोई भी क्राइटेरिया आप यहाँ पे चूज करेंगे उसके हिसाब से डीसम है आपके डेटाबेस से एम्प्लॉय सेल को कैलकुलेट करके बताएगा। तो गाइज हम इस फंक्शन की सहायता से अपने डेटा के किसी भी फील्ड को कैलकुलेट करवा सकते हैं। बाकी के जो फील्ड्स हैं वो एज अ क्राइटेरिया काम करेंगे। दोस्तों advanced filtering में क्या होता था कि हम लोग बार बार क्राइटेरिया चेंज करके हमें दोबारा से advanced filtering अप्लाई करनी पड़ती थी, जिससे कि डेटा पॉपुलेट होता था। इस बार क्या हुआ है, ये dsum function जो है इसमें हम डायरेक्ट क्राइटेरिया चेंज कर रहे हैं और जो चीज़ हमें जोड़नी है वो उसी जगह पे ही जोड़ के बता रहा है। गाइस ये dsum function जो है ये advanced filtering से काफ़ी एडवांस्ड है, आप इसका यूज़ अपने डेटाबेस में कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो के अंत में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी टाइप के टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए आप हमारे Anurag lab 3M YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका अपना दोस्त अनुराग पांडे। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।